तो सबसे पहले जानते हैं कि जो कोर्स हम पर इंड्यूज कर रहे हैं आपको क्या है यह लेटेस कोर्स है हमारा जो की है डेटा एंड विजलाजेशन इसको मैंने जून में ही डिजाइन किया है इसके मेजर ली जो पांच में पॉइंट से इसको कहिए कि पांच पराव है या प्रफिर पांच स्टेप्स कहिए या पार्ट कहिए सबसे बलाएगा आपको कंप्लीट एडवांस एक्ष्ट फाइवंड फार्मुला सेके आएगा आपको एडवांस पीवट टेवर्ट टेवल बिट ट्वेंटी पीवट डैश वो तीसरा आएगा आपको मास्टिंग इसके पार्ट को देखे क्या है सबसे पहला पार्ट आएगा आपको एडवांस एक्ष्ट का जिसमें हम एक्सल के सारे फीचर कबर करेंगे एट उजब साथ बेसिक टू एडवांस एडवर्टिंग कवर होगा ठीक है अब इसमें हो सकता है कुछ चीज में ना मेंसन किया इसलिए मैंने इसको इन उसके बार इसमें आएगा एक्सल की इन बिल्ड ले आए उसके लाबाद चैल से कैसे सपोर्ट लेंगे और एक्सल की अंदन पायाथन की निव फीचर से आया है उससे कैसे हम विज्राइशन में सपोर्ट लें तो यहां तक जो होगा आपके टॉप इसके बाद सुरू होगा इसमें आपको हम तक्रीब बन पर टी के आस पास रिपोर्ट अटोमेशन और डैश्वोट तबर करें अब लगों से डैश्वोट होता है कैसा है मैं आपको एक दिखा देता हूं मैंने तो आजर पहले ही बनाया है इस डेटा को हमने एनुलाइज करके शपॉर्ट सीप समराइज किया न हमने डैश्वोट पर जाके उसको विजलाइज किया डैस्वोट में क्या किया विजलाइज किया इस तरह के तक्रीबन 20 से 40 डैश्वोड्स जो मैं बना के दिखाऊंगा और आपको भी बनाने इंए य यहां पर कवर करें कि कि अगर स्कोर्ट को करते हैं तो आपके पास कम से कम पांक साल का वर्किंग एस्प्रियेंस आजाएगा एक्सलिक इसमें उससे आप एकसल के हर एंगल की चीज़ों को जाना ठीक है इसके लिए आपको 50 से 65 घंते का डूरीशन चाहिए हो ठीक है अब कुश्चन आता है कि हम पढ़ाएंगे कैसे चलिए एक छोटा सा एक्जामपल आपको देते हैं ठीक है तो कैसे हम ट्रेंडिंग देते हैं इसके बारे में समझाएंगा सबसे पहले हम क्या करते हैं यहां पर एक नई एक्सल सीट लेते हैं ठीक है और नई एक्सल सीट पर मान लिजे कि हमें एक पर नई तो एक्जामपल के लिए मैं किस तरह कर लगाना चाहता हूं कि जैसे मैं यहां पर पुछ लिखता हूं कॉमा कॉमा एक्सल के अंदर में यहां जो इन्विल्ट सीजें उसके क्यों फॉर्मूला अब यह जोड़ी नहीं है आप की जो भी प्रॉब्लम्स हो उसके लिए आपको फॉर्मूला बनाना तो मुझे इस इस बी को काउंट करता है सबसे पहले में लगाओंगा लेंग इसका लेंग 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 लाने के बाद इसका लेंद आएगा कि बहुत रहा है इस एल के नदर जो भी टाइप जह नो उसका लेंथ निकाल ज़ीए तैन यहां बें दो लेंद फोन कि इन लेंध नहीं तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आथ नो डस ग्यार कॉमा हुआ वी तैंकर है ने ना समय कि है को लगाएंगे इसको करेंगे और मुझे काउंट क्या करनाइब करता है ठीक है तो बी को ब्लाइंड कर दें किया किया कि एपरी में बी को ब्लाइंड कर दियों कि दिलीट कर दिए अब इसका हम लेल लगाएंगे लेल लेल तो जब था तो 11 था बी को कर दी दिली तो क्या बचा एट फिर मैं यहां पर क्या करूंगा लगाऊंगा फॉर्मुला कि 11-8 तो फाइनल इजल्ड क्या आया 3 आया लेकिन हमने क्या किया कि इस फॉर्मुले वो कई सारे सेल्स पर लग एक हाई आद्ध क्या अब क्या ग्याई है फॉर्मुला मर्जिन मी था रहुड़ बैसेिक टिलिक किया एक को यहां पर फॉर्मुला ऊसथम्रों क्या करके एक बाहर के लिए यहां और है इसका ब huge nossa और इसमौन अधर पे फॉर्मूला पर शूर्मबार किए पर पी एक बाहर फॉर्मिले को कॉपी करेंगे और यहां जहां हमार टी फॉर है यहां दी फॉर्ट को टेस्ट वे बाकियों कर दीजिए गली और इसको किजिए कट कंटूल एक्स यहां पर कर दीजिए पेस्ट अब एक जामपल मैंने समझाया आपने समझा इसकी रिकॉर्डिंग भी बढ़े आपको प्लास के बाद इसकी रिकॉर्डिंग भी जाएगी अब बाड़ी आती है कि आप खुद कैसे करें तो ऐसा नहीं है क कि आपको प्लिव को फोड़िए उसके लिए क्या करेंगे आपको बनाओंगे होस्ट अब आप कीजी इस्क्री शिया फेक्वाश्य पंदिख्या मैचिक उसपे स्क्रीं सिएक्वेगेदेगें स्क्रीम in कि यह पार्टिसिपेंट देशेर हैं हाँ हाँ है क्या दिक्कत वह रहा है कि अब नीचे शेयर दिख रहा होगा शेयर शेयर पिक्लिक किजिए शॉटकट है अल्ट एस हुआ है और स्क्रीन को सेलेक्ट किजिए सबसे पहला इंटायक देश्टॉट चलिया अब एक्सल फाइल को ने चलिए अब करें आप करें आप बी कॉमा कई बार बी कॉमा बी कॉमा इसे लिखिया ना जैसे मैंने लिखा था करें देखिया ना बेंटर बारें आपको कॉमा को कॉमा इसे लिखिया था रिखिया ना बेंटर बारें अब यहां साइड में आई है सी प्री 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 अब यहां पर लगाएं लेन का इक्वाल एलियेन लेन और ब्राइक रोपन कीजिए इस लेक कीजिए यह बी टू को जो आपने जहां पर लिखा हुआ उसको आपने आप हो जाएगा अब दी टू पे जाएए दी तरी पे जाएए दी तरी पे जाएए कि अब सब्सक्राइब कीजिए अब सब्सक्राइब कीजिए बी टू को गोड़ इंवर्टिड को में बी लगा इन दबल कोटेशन मार्क के अंदर बी लिखी इंवर्टर को मां एंडर के बगर में होता हैं इंडर के मगर में इंवर्टर को मां नहीं इसमें इन तोड़ा प्रोड़म है यह तू के ऊपर वो दे रखाया है लेकिन आप साहिए था विके रिखें कर दिखें कॉमा अब इन्वर्टर कुमा के ओपन क्लोज के हुए एंदा माण कीजिए अब जो है वी जोड़ के सच हाँ अब दी कॉलम को था बड़ा कीजिए आप यहां पर करसर रखे लें फॉर्मला रखें लें फॉर्मले में जो रिजल्ट आया वी तरी प्रोज को सेलेक्ट कीजिए सब्सूट का रिजल्ट अब दोनों को मैंने सब्सक्राइब किजिए नाइनटीन मैंनेस फिक्टीन कीजिए आप दिख रिजल्ट फोरा है तो हमने यहां पर पूरा किया हमने लगा लिया अब इन सबको आपस में इन सबको आपस में क्या करना है मर्ज करने के लिए करने के लिए सबसे पहले आईए सी करी बें डबल क्लिक कीजिए अब लेन एक्कुल के बाह से सराफ अबला को भी गड़ी करते हैं एक्कुल के बाह सराफ अबला को भी गड़ी करते हैं इसकेप प्रेस किजिए ताकि बहार आजिए अब भी एफ फो एफ तरी पर जाए जहां पर फो डिजल इससे डवल क्लिक की तो आपने किसका फर्मूला को भी किया है और दिख्विए कर गए चीटरी को डिलीट करके चीटरी पर फर्मूला टेस्ट कर दिए चाहिए अब एंटर मारे नहीं एसके अपने एंटर कोपी कर रखा है तब मारे सब्सक्राइब करने के बाठेशन पर ठक इसलिए ऑपने कोपी कर रखा है सब्सक्राइब कोपी करने के पाइब से बाहर निकल सब्सक्राइब कीजिए अब सी थ्री पे पेस्ट करके एंटरप्रेस की दिए एंटरप्रेस की तो मतलब आप सी थ्री के फॉर्मूला को आप डिलीट कर सकते हैं तो फॉर्मूला मर्ज होगी आप पर फैनल फॉर्मूला इसको डिलीट कर सकते हैं अब यह यहां पे जहां पेस्ट कीजिए तो एंटर कॉपी कीजिए अब फिट डबल क्लिक करके सारा फॉर्मला कॉपी कर लिए तो इसको डिल्ट कर दीजिए अब पर कॉपी कर लिया हाँ अब फिटीन डिजल्ट आया ना उसका अब आए फूर पेस्ट को पी हो चुका है सार एक बाद भूपी हो चुका है अब यह तरी प्रिए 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 अधिए अधिए अब फिटीन को डिवीड किजिए अब आपने सारा यहां पर डाल दिया कट करके जहां डालना है वहां पर पेस्ट कर दीजिए कॉपी नहीं कट करना है कि आपको फ्रीज करना पड़ेगा ताकि आपका रेफ्रेंस इंक्रीज नहीं अब आईए मैं ऐसा क्यों आप समझेए कि इसका क्यों बता है अब एक तरी पर क्लिक किजिए करसा रखिए डबल क्लिक किजिए तो इस दौर में इतना लंबाव फॉम्मूला लगाने में आप प्रॉब्लम हो देख से तीन फॉम्मूला लगा रखे हैं क्या तो शुरुआती दौर में जब मैं सिखाऊंगा तो पहले ऐसे एक्स आगे चलके आप 15 फीस फॉम्मूलेवी करते लगा तो ट्रेणिंग का यही एक सिस्ट फंड है कि सबसे पहले मैं आप क्या करूंगा कि अब से पहले मैं आपको अपने स्क्रीन पे समधाऊंगा अब टॉपिक छोटा मोटा हुआ तो मैं बोल दूगा और सामने में करवाऊंगा जहां पर आपको पहली क्लास में आप इस तरह के एक प्रॉब्लम नहीं होगा कोई बात नहीं है अगर ज्यादा दिक्कत होगी तो कॉल के लिजएगा अब हम आपकी कोश्चल पर आते हैं कि आपके ऑफिश्यल प्रॉब्लम को कैसे सलूशन करेंगे बिलकुल करेंगी अभी देखी एक सचीन जी है हुआ है कुछ देर पहले उन्होंने मुझे क्या किया बताया मुझे संथा और प्रॉब्लम है मुझे नहीं करने के बाद मुझे करने के बाद तो इस तरह से आप अपने प्रॉब्लम्स के साथ भी सीर कर सकते हैं और ऐसे बहुत सार में वीडियो भी बनाता हो आपकी टॉपिक अच्छी होई तो आपको एगी वीडियो ना आगे डाल दूंगा मैं तो पूछे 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 के दिखा दो क्लास के बाद माग खत्म हो जाएगी उसके बाद भी आप मेरे साथ डिसकॉस कर सकते हैं तो एक दो प्राइडे आपको हफ्ते में तीम दिन क्लास होगा एक दिन टैक्टिकल होगी क्योंकि एक टेक्निकल कोर्स है आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो सिर्फ जीसर जीसर वेटने से नहीं सीखें इसमें आपको तीन चीज़ रिवाज रिवाज रिपीट रिशर्ज डबलू आरार मेथ़ोड अपनाना पड़े कि पहले क्लास को वाज कीजिए समझ ज रिपीट उस जो मैंने किया है उसको और जैसा उसके जैसा और चीज़ें दूनी कि और क्या हो सकता है कि मनाया तो वाज रिपीट करना है रिपीट करना है और इसी तरीके से हम आपको हर एक चीज़ संधाओ हर में बताओंगा कि आप यहां पने आसे कीजिए मैं करके दिखाओंगा फिर आपसे करवाऊंगा पहला तो फिर आप से कारी कर दिए लेकिन आप कर रहे हैं और मैं देखूंगा अगर माली आपने ग्रूप में जॉइन किया है बाकी स्टुएंट आए नहीं छोटी से प्रब्लम है तो हम आपको ले लेंगे लेकिन रेर केसमें होता है कि आपके स्क्रीन लेकर आपको देख लेगे क्योंकि पंदर-बीच लोग की खासियत ही हो दिया है कि आप सामने करेंगे मैं देखूंगा जहां रुकेंगे वहां पर आपको एक्स्प्लेइन करूंगा फिर आगे बढ़ेंगे एक-एक टॉपिक को अभी तो मैंने फाइल नहीं दिया बट क्या होगा कि जो मैं करूंगा उसकी फाइल आपको पहले पर देखूंगा और फिर मैं बच देखूंगा कि आप करके ट्राइब करके देख लिए आप रही कर लिया दैन नेक्स्ट प्रॉबिक को मूब करेंगे ट्राइब करते से मैं प्राब्लम होई आपसे नहीं हुआ देन स्क्रीन लूँगा वर लूँगा कि हां इसको ऐसे कि